हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे जो पिछले साल Patwai और Naib Tehsildar का पेपर आया था उसमें से कौन-कौन से कंप्यूटर के क्वेश्चन बनते हैं उनके ऊपर आज बात करेंगे। उसमें भी ये Part-1 है जिसमें आज मैं कंप्यूटर नेटवर्क एंड इंटरनेट के ऊपर जितने क्वेश्चन बनते हैं उसके ऊपर बात करूंगा। ये मैंने सिलेबस आपको डिफाइन कर दिया है। जैसे कंप्यूटर के सिलेबस में बात करें तो बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर्स जो मैंने पहली वीडियो में दे रखा है, जितने भी मेरी पहली वीडियो आ चुकी हैं सब बेसिक्स के ऊपर ही है, जितने बेसिक्स हैं उसी के ऊपर है। जो अभी जो वीडियो च-, आ, इसमें से लेके आऊँगा वो क्वेश्चन है कंप्यूटर नेटवर्क के ऊपर। नेटवर्क है, ComputerNetwork, नेटवर्क डिवाइसेस, सिक्योरिटीज़ के ऊपर, लेकिन वही क्वेश्चन है जो लास्ट पेपर में पूछे गए हैं। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में मैं uses of productive tools like Word, spreadsheet, PowerPoint इसके ऊपर लेकर आऊंगा। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, Which of the following transmission direction listed is not a legitimate channel? इसमें से देखना है कौन सा, अ, सही चैनल नहीं है इसमें। देखो ट्रांसमिशन में अगर मैं आपको बताऊं तो सिंप्लेक्स होता है जिसमें से वन वे कम्युनिकेशन होती है, sender always sender, receiver always receiver रहता है, वो सिंप्लेक्स होती है। हाफ डुप्लेक्स होती है जिसमें एक टाइम पे सेंडर सेंड कर रहा है और रिसीवर रिसीव कर रहा है, दूसरे टाइम पे वाइस वर्सा हो जाता है, जो फर्स्ट टाइम पे रिसीव कर रहा था सेकंड टाइम पे वो सेंडर बन जाता है। जैसे वॉकी टॉकी में हम बात करते हैं, वो हाफ डुप्लेक्स। और फुल डुप्लेक्स मोड भी होता है, जैसे मैं मोबाइल पे आपसे बात कर रहा हूँ तो मैं भी बोल रहा हूँ, आप भी बोल रहे हो, सेम टाइम पे हम दोनों एक तरह सेंडर और रिसीवर बोथ एक्ट कर सकते हैं। तो गलत क्या हो गया इसमें? डबल डुप्लेक्स कुछ नहीं होता, डबल डुप्लेक्स जो है वो गलत है। Next, a collection of hyperlinked document on the internet forms. Collection of hyperlinked document on internet forms, वो क्या बनाते हैं? जितने डॉक्यूमेंट्स हाइपरलिंक्ड करके नेट पे रखे हैं तो वो क्या बनाते हैं, उसको क्या बोलते हैं? यस, गेस करिए, ये तो इजी है, ये लास्ट टाइम पूछा गया है ये भी क्वेश्चन एग्जाम में। उसको बोलते हैं वर्ल्ड वाइड वेब। जो आपके सामने वर्ल्ड वाइड वेब एक पूरा नेटवर्क बना हुआ है तो वो सारा लिंक्स के हेल्प से बना है, ठीक है, उसको बोलते हैं world wide web. Third question है, the location of a source on the internet is given by its, क्या होता है? IPaddress होता है, URL होता है, URL होता है और रिसोर्स लिंक होता है। इसमें से कौन सा सही है? तो सही आंसर है URL। अगर पिछली वीडियो आपने देख रखी है मेरी तो उसमें ये क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है, ठीक है। URL का फुल फॉर्म होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर।
Question number fourth, choose the correct option. दो ऑप्शन दे रखी है आपको पी एंड क्यू, इन दोनों में डेफिनेशन दे रखी है। अब दोनों डेफिनेशन में ये देखना है आपको कि डेफिनेशन पी सही है या क्यू वाली डेफिनेशन सही है, जब दोनों सही है या दोनों गलत है। पी में दे रखा है a protocol is an agreement on how communication components and the DTE are communicated. DTE की फुल फॉर्म मैंने खुद यहाँ पे डाल दी है। तो डीटीई की फुल फॉर्म क्या होगी, डेटा टर्मिनल इक्विपमेंट्स, जो एंड पॉइंट्स पे काम करते हैं, एंड टू एंड टर्मिनल होते हैं, और उनके बीच में जितने भी राउटर स्विचेस जो भी आते हैं उनको हम कम्युनिकेशन कंपोनेंट्स बोलते हैं। बोल रहे हैं कि जितने भी वो डिवाइसेस रास्ते में आ रहे हैं या एंड टू एंड जो टर्मिनल इक्विपमेंट्स हैं उनके बीच में एक तरह से एग्रीमेंट होता है, वो प्रोटोकॉल होता है। बिल्कुल सही है ये वाली डेफिनेशन। दूसरा, error detection at data link level is achieved by the CRC, cyclic redundancy check, ये भी बिल्कुल सही है। इसका मतलब कि जो आंसर आएगा आपका वो आएगा C, both P and Q. Question number fifth, a topology with highest reliability is, इनमें से ज़्यादा रिलायबल कौन है? रिलायबल का मतलब होता है कि जब जिसमें एक आध वायर कट भी जाए तो भी जो टोपोलॉजी चलती रहती है। टोपोलॉजी का मतलब होता है कि जितने कंप्यूटर्स मैंने कनेक्ट किए हैं वायर के साथ वो आपस में उनकी कनेक्टिविटी कितनी चलती है, ठीक है, उस लेआउट को बेसिकली बोलते हैं टोपोलॉजी। बस टोपोलॉजी होती है, रिंग टोपोलॉजी होती है, स्टार टोपोलॉजी होती है, मैश टोपोलॉजी होती है। ये तो क्वेश्चन में चारों टोपोलॉजी ठीक है, लेकिन वो पूछ क्या रहा है सबसे ज़्यादा रिलायबल कौन सी है, तो सबसे ज़्यादा रिलायबल रहती है मैश टोपोलॉजी। क्यों? क्योंकि उसमें सबसे ज़्यादा वायर्स यूज़ की जाती है, हर टर्मिनल दूसरे टर्मिनल के साथ डायरेक्टली कनेक्टेड होता है। क्लियर है? एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल के बीच में डायरेक्ट कनेक्शन होता है। उसमें अगर दस दस टर्मिनल है तो दस के दस आपस में एक दूसरे से डायरेक्टली कनेक्टेड रहते हैं। वायर्स बहुत ज़्यादा यूज होती हैं, इसलिए वो हाईली रिलायबल है। कोई भी वायर कट जाएगी तो दूसरी वायर के थ्रू कम्युनिकेशन पॉसिबल हो जाती है। Six question, the high speed communication equipment typically not required. अच्छा, इसमें देखिए कि कम्युनिकेशन इक्विपमेंट हाई स्पीड वाला आपको किस में नहीं चाहिए होगा। सबसे पहले ट्रांसमिशन ऑफ बल्क डाटा, मैंने ज़्यादा डेटा ट्रांसफर करना है तो मुझे सिस्टम तो अच्छा ही चाहिए ना, स्पीड भी अच्छी चाहिए। सेकंड है ईमेल। ईमेल सेंड करने के लिए क्या आपको चाहिए? बहुत हाई फाई सिस्टम चाहिए, बहुत बढ़िया स्पीड चाहिए, ऐसा कुछ चाहिए, सोचते हैं। थर्ड देखिए, कम्युनिकेशन बिटवीन लैन। हाँ, मैंने लैन एस्टेब्लिश करके रखा है तो उसके लिए जो डेटा ट्रांसफर होना है वायर भी जो कैट फाइव कैट सिक्स की होनी चाहिए और वो हंड्रेड एम बी पी एस से ज़्यादा की स्पीड से होनी चाहिए, डेटा ट्रांसफ़र होगा, ऑब्वियस है। इस मतलब ऑल ऑफ तो अबव तो पॉसिबल नहीं है ना, तो सिर्फ ईमेल है जिसमें मुझे बहुत ज़्यादा हाई फाई सिस्टम नहीं चाहिए होगा, ठीक है। C B is the right answer, email. Question number seven, a device that is use to connect network with different protocol. इसमें देखिए अब पूछ रहा है कि दो डिफरेंट नेटवर्क्स जो डिफरेंट प्रोटोकॉल्स यूज़ कर रहे हैं नेटवर्क, तो उनको आपस में कनेक्ट करने के लिए जो डिवाइस यूज़ किया जाता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं क्या बोलते हैं? गेटवे। क्लियर है? दो डिफरेंट, ये याद रखना, वर्ड आएगा डिफरेंट प्रोटोकॉल्स। अगर दो नेटवर्क में डिफरेंट प्रोटोकॉल यूज हो रहे हैं तो उनको आपस में कनेक्ट करने का काम गेटवे का होता है। क्लियर है? स्विच जो है वो सेम प्रोटोकॉल्स के ऊपर काम करती है, मॉडम, हब, ये सब सेम प्रोटोकॉल के ऊपर काम करने वाले हैं। Next question, F T P stands for, ये क्वेश्चन पूछा गया है Naib Tehsildar में। F T P it's a simple है, सबको पता होगा, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। बाकी सब ऑप्शन गलत हैं, सही ऑप्शन है file transfer protocol, A is the right answer. Next question number nine, which type of topology is best suited for large businesses which must carefully control and coordinate the operation of distributed branch outlets? Again topology, मैंने बोला कि नेटवर्क के ऊपर हर पेपर में आपको चार से पांच क्वेश्चन दिखेंगे। क्लियर है? ये Patwai में पूछा गया था भी। वो अगर कम्युनिकेशन, मैंने जैसे टोपोलॉजी की बात कर रहे हैं कि टोपोलॉजी कौन सी चाहिए कि अगर लार्ज बिजनेस में मैंने सिस्टम को आपस में कोऑर्डिनेट करने के लिए या डिस्ट्रीब्यूटेड ब्रांचेस के लिए, आउटलेट के लिए यूज़ करना है तो मैं कौन से टोपोलॉजी यूज़ करूँगा? तो टोपोलॉजी होती है जिसको हम आगे एक्सटेंड कर सकते हैं, तो जिसको मैनेज करना बहुत ईजी है, तो वो टोपोलॉजी सिर्फ एक ही है, that is the star topology. उसको एक्सटेंड करना भी ईजी है, उसको मैनेज करना भी ईजी है, फॉल्ट डिटेक्शन भी ईजी है, सबसे ज़्यादा पॉपुलर भी यही है। कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो आंसर स्टार टोपोलॉजी। ठीक है। Next, choose the correct option. आपको फिर से दो ऑप्शन दे रखी हैं। Firewall software prevent the external access to the system, ये तो ठीक है। फायरवॉल क्या करता है भी जो बाहर से आपके सिस्टम तक एक्सेस आते हैं उसको रोकता है, ये ठीक है। Second, the size of IP address in IPv6 is 255 bits, ये गलत है। IPv6 255 नहीं है, 255 बिट पॉसिबल ही नहीं है। आईपी एड्रेस जो IPv4 है वो 32 बिट का है और IPv6 128 bits का, ठीक है, 128 बिट। तो सही आंसर क्या हो गया? A, only P is the right answer. Question number 11, how many versions of IP available? IP address के मैंने अभी बोल के आया हूँ पिछले क्वेश्चन में आपको, दो हैं, कौन से हैं? IPv4 and IPv6, ठीक है। अब 1 2 3 कुछ नहीं है और 5 भी कुछ नहीं है, IPv4 है और IPv6 है, दो है। क्लियर है? तो सही आंसर है D. What protocol does DHCP use at transport layer? Transport layer पे DHCP जो प्रोटोकॉल यूज करता है वो कौन सा है? DHCP का मतलब होता है डायनामिक होस्ट कॉन्फ़िगर प्रोटोकॉल, जो डायनामिकली कॉन्फ़िगर करे जितने भी प्रोटोकॉल्स हैं, dynamic config, dynamic host configure protocol.
तो कौन सा होता है? मैं आपको एक बार क्लियर कर दूं, जिन बच्चों ने कंप्यूटर नहीं पढ़ रखा, नेटवर्क नहीं पढ़ रखा, टीसीपी लेयर के ऊपर जो टीसीपी है, सॉरी बोलूँ मैं आपको ट्रांसपोर्ट लेयर, तो उसमें दो प्रोटोकॉल होते हैं। एक प्रोटोकॉल होता है टीसीपी और दूसरा होता है यूडीपी। टीसीपी होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, ये कनेक्शन ओरिएंटेड होता है, इसमें कनेक्शन बिल्ड होता है पहले, उसके बाद ट्रांसमिशन होती है। और सेकंड होता है यूडीपी, यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल, इसमें कनेक्शन एस्टेब्लिश नहीं होता, ठीक है, ये कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल होता है। तो जो ये डायनामिक डीएचसीपी की बात कर रहे हैं तो वो यूडीपी यूज करता है, ठीक है, user datagram protocol. Thirteen question, network interface card is an या is a dash device, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है बेटा Patwai में लास्ट ईयर। तो इसका आंसर रहेगा, ये लास्ट ईयर नहीं, लास्ट टू लास्ट ईयर पूछा गया था। नेटवर्क इंटरफेस कार्ड इनपुट भी लेता है और आउटपुट भी देता है, इसका मतलब जो एनआईसी कार्ड है वो इनपुट आउटपुट डिवाइस है, बोथ ऑप्शन आएगी C. Question number 14, a computer virus is a, computer virus क्या होता है? आपके पास चार ऑप्शन दे रखी है। A software that save the computer from being damage, virus save तो नहीं करता ना कंप्यूटर, इसका मतलब ए ऑप्शन तो गया। B, application software that helps to make different type of virus, नहीं, एक तरह से ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, ये वायरस बनाता नहीं, ये खुद वायरस के डेफिनेशन पूछ रहा है, इसका मतलब वो भी गलत है, बी भी गलत है। C, program that spread itself and destroy other program, ये ठीक है। लास्ट में क्या है, program that correct the problem in your computer, ये तो बिल्कुल ही गलत है। तो सही आंसर क्या आएगा, सी। जो प्रोग्राम क्या करता है, अपने आप को स्प्रेड करता है और प्रोग्राम अदर प्रोग्राम्स को डिस्ट्रॉय कर देता है। फिफ्टींथ, एच, ये भी पूछा गया बेटा लास्ट ईयर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बच्चों को नहीं पता। एच टी टी पी के तक पता होगा, एच टी टी पी एस भी पता होगा। जब हम कोई कभी भी आ, कोई वेबसाइट खोलते हैं तो उसके स्टार्टिंग में लिखा होता है ना एच टी टी पी एस, उसके बाद W W W dot Wikipedia dot com, तो वो एच टी टी पी एस के बारे में नहीं पूछेगा अब आपसे, वो पूछेगा एच टी टी पी एस में एस क्या है, सिक्योर है, सिंपल है, स्टैंडर्ड है, स्मार्ट है, क्या है? सही आंसर क्या है इसका? यस, एनीवन गेस करिए क्या होगा? तो सही आंसर है सिक्योर, सिंपल नहीं है, सिक्योर है, ठीक है। Question number 16, from what has the term WiMAX been derived. अब ये क्वेश्चन Patwai में पूछा गया, नायब तहसील में पूछा गया, और अभी लास्ट टाइम जो चंडीगढ़ हाउसिंग बोर्ड का, अगर मेरी लास्ट वीडियो आपने देखी होगी तो उसमें भी ये क्वेश्चन मैंने डाला था, ठीक है। मतलब प्रीवियस ईयर जितने भी पेपर हैं मैंने सिर्फ नेटवर्क के क्वेश्चन अभी उठाए हैं, बाकी क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊंगा। वाई मैक्स की फुल फॉर्म, जिन बच्चों ने तो लास्ट मेरी वीडियो देखी है वो तो इजीली इसमें से गेस कर लेंगे भी वो क्या है।
देखो पहला वर्ड सब में कॉमन है, world wide, world wide interoperability for the microwave access, world wide interconnection for the microwave access, world wide interchangeability for microwave access and world wide interconnection for multiple access. तो इसका एक ही आंसर है भाई, जो डेरिवेशन है वो फर्स्ट है इसकी, जहां से ये इसको ड्राइव करा गया है, world wide interoperability for microwave access. ठीक है, इसको एज it is ही आपको फुल फॉर्म पढ़नी याद करनी। सेवनटीन क्वेश्चन देखिए, office LANs that are spreaded geographically apart on a large scale can be connected using. अगर मेरा ऑफिस में जो लैन है, जब मैं ये बात करूं कि मेरा जो ऑफिस है वो ज्योग्राफिकली बहुत दूर तक फैला हुआ है, तो उनमें जो मेरी कनेक्टिविटी है वो कौन सी चलेगी। लैन तो बेटा छोटा एक कंपनी एक ऑफिस के लिए हो सकता है, किसी कैंपस के लिए हो सकता है। पैन पर्सनल एरिया नेटवर्क हो गया, मैन किसी सिटी को कवर करना हो तो, लेकिन मैंने क्या लिखा है, ज्योग्राफिकल एरिया बहुत बड़ा है, क्लियर है, तो उसमें वाइड एरिया नेटवर्क काम करेगा। ठीक है, एटीन क्वेश्चन आ गया, the abbreviation of I S P. ये लास्ट वीडियो में भी आपको दिखेगा क्योंकि ये क्वेश्चन दो तीन बार लगातार आ चुका है, अलग अलग एग्जाम में पूछा गया है। तो I S P की फुल फॉर्म होती है internet service provider. So D is the right answer. Next question number nineteen, a SIM, जैसे मोबाइल में हम सिम डालते हैं ना, SIM in mobile phone stands for, SIM की फुल फॉर्म पूछी है जी, Patwai में पूछा होगा, आइदर Naib Tehsildar में। सिम की फुल फॉर्म क्या होती है, subscriber identity module, subscriber identity module. Twentieth question, the code for web page is written using, इनमें से किसको यूज करके हम किसी भी वेब पेज में कोडिंग करते हैं। बेसिकली ये पूछा गया कोडिंग में कौन सी लैंग्वेज यूज की जाती है, fifth generation language, Perl, Algo और एच टी एम एल। और जिन्होंने कंप्यूटर के बारे में नहीं पढ़ा वो अब जान लेंगे, उसको बोलते हैं H T M L, hyper text markup language. ठीक है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, जिसकी हेल्प से हम नोटपैड में इसका कोड राइट करते हैं और ये डायरेक्टली चलता वेब ब्राउज़र में है। ठीक है, तो अलग सॉफ्टवेयर भी आ जाते हैं, लेकिन नहीं कोई सॉफ्टवेयर तो सिंपली नोटपैड पे भी ये चल जाता है, लेकिन उसकी extension dot H T M L से सेव करोगे तो। Okay, twenty first, network components are connected to the same cable in the topology. अब कौन सी टोपोलॉजी है जिसमें एक ही केबल के साथ सब कनेक्टेड होते हैं, सब नोड्स या सब कंप्यूटर्स, सब कम्युनिकेटिंग डिवाइसेस कनेक्टेड होते हैं, तो वो कौन सी टोपोलॉजी है, इसको बोलते हैं बस टोपोलॉजी। ठीक है, एक के साथ सारे कनेक्टेड होते हैं।
What is the term for unsolicited email? ये लास्ट टाइम पूछा गया था सॉलिसिटेड ईमेल्स के बारे में, लेकिन अभी ये पूछा गया है कि वो कौन सी मेल होती हैं जिसको हम ये बोलते हैं। ठीक है, इनबॉक्स की मेल को नहीं बोलते, ड्राफ्ट को नहीं बोलते, न्यूज़ ग्रुप को नहीं बोलते, तो सही आंसर आ गया स्पैम, जितनी मेल स्पैम में जाती हैं। ठीक है, ये वो मेल्स होते हैं जिनके बारे में हमें नहीं पता, जहाँ कोई ऐसी मेल्स हैं जिन्होंने फर्स्ट टाइम हमें सेंड कर रखा है, हम उनको स्पैम से बाहर निकालेंगे, वहाँ से एक ऑप्शन पूछ लेता है। क्लियर है? अदरवाइज जो अनपछाता, ऐसे बोल दूँ जिसकी आपको नॉलेज नहीं है, वो ऐसी चीज़ है भी कंप्यूटर भी आइडेंटिफाई नहीं कर पाता भी आप उनको जानते हो या नहीं। अनऑथराइज्ड ईमेल जब भी आती है तो पहले स्पैम में चली जाती है। ठीक है, ओके, thank you. खुश रहिए, लगातार वीडियो देखते रहिए। जिन बच्चों ने पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं वो पीछे जाकर जितनी मेरी पहली मैंने वीडियो डाल रखी है वो देखिए, क्योंकि जो सबसे पहला सिलेबस का कंसेप्ट है बेसिक्स, बेसिक क्वेश्चन सारे मैंने पिछली वीडियो में डाल रखे हैं। नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगा एम एस वर्ड के ऊपर जितने भी वो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं उन्हीं के ऊपर। आप तब तक के लिए बने रहिए चैनल के साथ और खुश रहिए। ओके बेटा।